जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सभी? साथियों आप सभी लोग का यहाँ पे Bihar SI PT का प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे चलाया जा रहा है। ये आपका देखा जाए तो Edu teria vol 2 का सेट नंबर थ्री है। इसके पहले का दो प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको रिवीजन कर लीजिए, सभी का प्लेलिस्ट बना दिया गया है। रही बात आप सभी लोग का एक आध मतलब देखा जाए तो कमेंट आ रहा है कि सर एक आध दो Question गलत हो जा रहा है। देखिए आप परेशान ना होइए, दरअसल क्या है कि एक सौ सौ Question में एक आध Question मिस्टेक हो जा रहा है, मेरे से मिस्टेक नहीं हो रहा है। आ, क्या है कि सेट में गलत Question दिया गया है, तो आप सभी लोग परेशान न होइए। जो जो Question गलत है उसको मार्क कर दीजिए। लास्ट में आप सभी लोग का जो भी एक सेट में दो या तीन Question गलत हो उसको मैं लास्ट में सुधार कर दूंगा। ऐसे क्या है कि ऐसे सेट चलने दीजिए डेली बेस पे, एकदम परेशान न होइए आप सभी लोग। पीडीएफ आप सभी लोग को जल्द ही मिलने वाला है, पूरा एक ही एक ही पीडीएफ में सारा प्रैक्टिस सेट डिटेल के साथ आप सभी लोग को मिल जाएगा। चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा, bell icon दबाइएगा ताकि आपको जो नोटिफिकेशन है बिना रुकावट समय समय से मिलता रहेगा। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। पहला Question क्या है इसको हम देख लेते हैं। पहला Question है कि अपने विरोधियों के प्रति किसने कठोर लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, बलबन ने। बलबन ने लौह एवं रक्त की नीति का पालन किया था। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि फिरोज तुगलक के द्वारा लगाया गया सिंचाई कर उपज का कुल कितना भाग होता है, बताइए। तो कुल कितना भाग होता था, तो देखा जाए तो एक बटा दस हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट Question है कि अकबर द्वारा इलाही संवत की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? चलिए बताइए, इसका सही उत्तर आप सभी लोग का Question नंबर थ्री का क्या हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, पंद्रह सौ तिरासी में। कहाँ पे? पंद्रह सौ तिरासी आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। कल के प्रैक्टिस सेट में पहला Question का आंसर जो था वो सी था, आप सभी लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं, Question नंबर फोर क्या है उसको देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसे मराठों का मैकियावेली कहा गया है? मराठों का मैकियावेली पूछा गया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा नाना फडणवीस हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे फोर का ए उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट Question है कि पाहुल प्रणाली की शुरुआत किसके द्वारा किया गया था? पाहुल प्रणाली, देखिए ये आपका शुरुआत किया गया था गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा की स्थापना कब की गई थी?
बताइए। तो ये कब किया गया था? तो 1781 में किया गया था। आंसर आपका यहाँ पे सिक्स का बी उत्तर हो जाएगा। दास प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल के शासनकाल के दौरान किया गया था? चलिए समय दिया जा रहा है, आंसर आप अच्छे से कीजिए, एकदम आराम से कीजिए, Question आपका ज़्यादा से ज़्यादा सही होगा। तो इसका हो जाएगा लॉर्ड एलनबरो हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सेवन का सी उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं Question नंबर एट क्या कहता है। कहता है प्रसिद्ध रमपाओ विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? बताइए कौन से राज्य से है आपका प्रसिद्ध रमपाओ का विद्रोह? तो ये देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश से। क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा आठवें का। Question नंबर नाइन कहता है कि भारतीय सुधार समिति का स्थापना किसने की थी? चलिए बताइएगा, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी हो जाएगा। थोड़ा बहुत आप सभी लोग को बाहर की आवाज़ सुनाई दे रही होगी, इसके लिए माफ़ कीजिएगा। जानते हैं बाहर का आवाज़ <clears throat> किसी कंट्रोल नहीं किया सकता है, मना करेंगे तब भी वो लोग मानते नहीं हैं। चलिए कोई बात नहीं, हम लोग अपना सेट शुरू करते हैं। Question नंबर टेन देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान फैजाबाद के यानी फैजाबाद में इसका नेतृत्व किसने किया था? बताइए। Question नंबर टेन का उत्तर किसने सही किया सबसे पहले? तो सभी ने आंसर किया होगा ऑप्शन सी मौलवी अहमदुल्ला हो जाएगा। आंसर आपका टेन का सी हो जाएगा। कैबिनेट मिशन 1946 को मुस्लिम लीग ने कब स्वीकार किया था? तो ये स्वीकार किया गया था 6 जून 1946 को। आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश निम्नलिखित में से कौन था? तो ये मैंने पहले ही आप सभी लोग को करवा दिया है, सभी ने मार दिया होगा। हिल्टन यानी G C Hilton. Correct answer आपका सी हो जाएगा। ये कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है इस प्रकार से Question आपका। आग का आविष्कार किस काल के दौरान हुआ था? चलिए बताइएगा, आग का आविष्कार किस काल के यानी किस काल के दौरान हुआ था? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पूरा पाषाण काल हो जाएगा। ऑप्शन आपका तेरह का बी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान से नर्तकी की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? चलिए बताइएगा। तो ये जो प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से हुई है। आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। अगला Question है Question नंबर पंद्रह, कहता है प्रसिद्ध राजवैद्य जीवक किसके दरबार में रहते थे? चलिए बताइए पंद्रह का राइट आंसर आप सभी लोग का क्या हो जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा बिंबिसार, यानी बिंबिसार के आ, देखा जाए तो राजवैद्य जीवक किसके दरबार में रहते थे? तो बिंबिसार हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट Question है Question नंबर आपका सोलह, किस वर्ष राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था?
चलिए बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा 1938 में किया गया था। आंसर आपका यहाँ पे 16 का ए उत्तर हो जाएगा। दुर्गापुर इस्पात कारखाना की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया था? तो देखा जाए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया था। राइट आंसर आपका सत्रह का बी उत्तर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? तो देखा जाए तो हैदराबाद हो जाएगा। अठारह का उत्तर आप सभी लोग का यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि निम्नलिखित में से कौन अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण है? अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण इसमें से कौन सा है? तो देखा जाए तो आपका सीमा शुल्क हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे उत्तर सी हो जाएगा। अगला Question है कि प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए उत्तर करिए। उत्तर मेरे प्यारे साथियों आप सभी लोगों ने कर दिया होगा ऑप्शन बी, जो कि मार्शल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि भोरघाट दर्रा किन दो स्थानों के बीच का संपर्क मार्ग है? तो ये देखा जाए तो मुंबई और पुणे के बीच का देखा जाए तो आपका भोरघाट दर्रा है। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि धारला निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो किसकी सहायक नदी है? तो ये देखा जाए तो ब्रह्मपुत्र का हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे 22 का आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। पंचेश्वर परियोजना किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत और नेपाल का बीच का है। अगला Question, अगला Question है Question नंबर 24, भारत में कोयला भंडार के मामले में कौन सा राज्य अग्रणी है? बताइएगा। तो ये देखा जाए तो आपका झारखंड हो जाएगा। 24 का राइट आंसर आप सभी लोग का यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। भारत सरकार ने राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा किस वर्ष की थी? तो ये कौन से वर्ष किया था? तो 2000 में किया था। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि दक्षिणी सह्याद्री का निम्नलिखित में से सर्वोच्च शिखर कौन सा है? क्या है इसका उत्तर? तो इसका उत्तर हो जाएगा कुद्रेमुख हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुद्रेमुख, यानी ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो सबसे पहले आठ राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है, सभी को पता होगा। और ऑप्शन आपका सामने दिख रहा है कि इसमें से आपका मणिपुर नहीं होगा, बाकी राजस्थान, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़ ये सब आपका गुजरता है। अगला है कि जावा सागर तथा हिंद महासागर को कौन सी जल जलसंधि जोड़ती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सुंडा जलसंधि, आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि किस महाद्वीप को मानव उत्पत्ति का केंद्र माना जाता है? तो कौन सा महाद्वीप है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप, यानी बी उत्तर आपका यहाँ पे 29 का हो जाएगा। थर्टी कहता है कि निम्नलिखित में से किस मृदा का क्षेत्रीय विस्तार भारत में सर्वाधिक है? बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा जलोढ़ मृदा हो जाएगा। आंसर आपका थर्टी का सी उत्तर हो जाएगा। मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मुरलेन, तो देखिए इसका थर्टी वन का देखा जाए तो आपका मिजोरम हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे थर्टी वन का बी उत्तर हो जाएगा। अगला Question है कि विश्व ओजोन दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? बताइएगा। तो ये कौन से तिथि को मनाया जाता है? तो आंसर आपका डी हो जाएगा, 16 सितंबर को मनाया जाता है। सभी ने आंसर कर दिया होगा अब तक। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला Question है Question नंबर 33 नंबर, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ये कौन से वर्ष में किया गया था? तो देखिए ये किया गया था उन्नीस सौ बासठ में। कब गया था? उन्नीस सौ बासठ में। आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? चलिए फटाफट आंसर करिए, सभी लोग का यहाँ पे आंसर सही होना चाहिए। तो इसका हो जाएगा जेनेवा। जेनेवा सभी ने आंसर किया होगा। अगला है कि उदय भूमि निम्न में से किस महापुरुष की समाधि स्थल है? तो राइट आंसर आपका 35 का देखा जाए तो के आर नारायण हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे 35 का डी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि देश का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन सा है? बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, परमवीर चक्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परमवीर चक्र आपका यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। अगला है कि रेणुका झील जो भारत में रामसर आर्द्र भूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है, उसका संबंध किस राज्य से है? चलिए बताइए, 37 का उत्तर आपका क्या होगा? ये कौन से राज्य से संबंधित है? तो ये आपका देखा जाए तो हिमाचल प्रदेश राज्य से संबंधित है। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट Question है कि निम्नलिखित में से किस ट्रॉफी या फिर कप का संबंध फुटबॉल खेल से नहीं है? चलिए इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा मेयर्स कप हो जाएगा। मेयर्स कप यानी ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला Question है थर्टी नाइन, ओलंपिक ध्वज को सर्वप्रथम किस वर्ष फहराया गया था? तो ये फहराया गया था 1920 में। आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं अगला Question क्या कहता है। Question नंबर 40 नंबर कहता है सूचना क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? एक सेकेंड, मैंने इसका उत्तर बताया 39 का, आपका ए उत्तर हो जाएगा 1920। और ये चालीस नंबर है कि सूचना क्रांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपका आर्थर सी क्लार्क को। आंसर आपका 40 का ए उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली तथा पुदुचेरी के निर्वाचित सदस्यों को शाम, सदस्यों को भी शामिल किया गया? तो इसका उत्तर क्या होगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा सत्तरवां संविधान संशोधन। आंसर आपका 41 का सी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है 42, लोकसभा के बैठक को गणपूर्ति के अभाव में स्थगित करने का अधिकार किसे है? तो ये किसे है? तो लोकसभा का अध्यक्ष हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। किस अनुच्छेद के तहत न्यायालयों द्वारा संसद की कार्यवाहियों की जांच पूर्णतः निषेध है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद 122 हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनुच्छेद 122। भारतीय संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय का वर्णन किया गया है? बताइए कितने प्रकार का किया गया है? तो तीन प्रकार का वर्णन किया गया। आंसर आपका बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के पहले सूचना एवं प्रसारण मंत्री थे? तो सभी को पता होगा सरदार पटेल हो जाएंगे। आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसका उत्तर क्या होगा? तो आपका आ, आपका हो जाएगा ऑप्शन एक और तीन, यानी देखा जाए तो ए उत्तर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट Question है Question नंबर सैंतालीस, बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा की कुल सीटें क्रमशः कितनी हैं? बताइए कितनी है कुल सीटें? तो इसका सही उत्तर देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा 40 एवं 16 हो जाएगा। यानी लोकसभा का देखा जाए तो 40 और राज्यसभा का देखा जाए तो 16 हो जाएगा। केंद्र राज्य संबंधों का केंद्र राज्य संबंधों पर गठित सरकारिया आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो ये कौन से वर्ष में किया गया था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरासी हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। बानवेवां संविधान संशोधन के तहत किन भाषाओं को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया?
बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, बोडो, मैथिली और डोगरी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आंसर आपका डी उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट Question है Question नंबर 50, भारतीय राजनीति के इतिहास में अभी तक कुल कितनी बार दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई गई है? तो राइट आंसर देखा जाए 50 का तो आपका 3 हो जाएगा, 3 बार। अगला Question देख लेते हैं, Question नंबर 51, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा 62 वर्ष हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। दल बदल निरोधक अधिनियम को किस वर्ष पारित किया गया था? ये दल बदल 10वीं अनुसूची से संबंधित है, तो आंसर आपका 1985 हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि राष्ट्रीय हरित न्याय अधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है? चलिए बताइएगा। तो ये कहाँ पर स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा नई दिल्ली में, ये आपका 53 का हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि विश्व का पहला परमाणु बिजली घर किस देश में स्थापित किया गया था? तो ये कौन से देश में स्थापित किया गया था? तो रूस में स्थापित किया गया था। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। बारबरी तथा जमुनापुरी किसकी प्रमुख नस्लें हैं? बताइएगा, ये किसकी प्रमुख नस्लें हैं? तो देखा जाए तो बकरी का हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। अगला Question है, किसी घर में लगे बिजली बल्ब 200 वाट तथा 200 वोल्ट तथा 200 वाट लिखा हुआ है, उस बल्ब का कुल प्रतिरोध कितना है? चलिए बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 56 का ऑप्शन बी हो जाएगा 400। नेक्स्ट Question है कि पेड़ पौधों की टहनियों को हिलाने से फूल पत्तों का गिरना न्यूटन के किस नियम का उदाहरण है? चलिए बताइएगा। तो इसका उत्तर कौन सही किया होगा अब तक? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा पहला नियम, ए उत्तर हो जाएगा। प्रकाश का वेग होता है कितना मीटर प्रति सेकंड होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला Question है 59, रॉकेट किसके संरक्षण नियम के सिद्धांत पर कार्य करता है? तो राइट आंसर देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी उत्तर हो जाएगा, यानी रेखीय संवेग हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि सेविंग ब्रश के रेशों का आपस में चिपक जाना किसकी उदाहरण है, यानी किसका उदाहरण है?
तो ये देखा जाए तो पृष्ठ तनाव का उदाहरण है, आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है आप सभी लोग का प्रेरित धारा हो जाएगा। आंसर आपका 61 का ए हो जाएगा। फोटॉन की खोज किसने किया था बताइए? फोटॉन की खोज किसने की थी? तो ये देखा जाए तो उत्तर आपका अल्बर्ट आइंस्टीन हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे 62 का बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है, किसी तत्व का रासायनिक गुण निम्न में से कौन निर्धारित करता है बताइएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन की संख्या पर निर्धारित करता है। आंसर आपका 63 का सी उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन लोहे का सबसे शुद्धतम रूप है? तो लोहे का सबसे शुद्धतम देखा जाए तो आपका पिटवा लोहा हो जाएगा। सभी को आंसर पता होगा और सभी ने आंसर बी किया होगा। अगला Question है कि पीतल निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है बताइए। तो राइट आंसर देखा जाए 65 का तो ऑप्शन आपका तांबा एवं जस्ता हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि समुद्र में गोताखोरी करते समय गोताखोर ऑक्सीजन के साथ किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो ऑक्सीजन के साथ देखा जाए तो किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो हीलियम का प्रयोग करते हैं। आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि सुक्रोज के जल अपघटन से किसका निर्माण किया जाता है? तो ये किसका निर्माण किया जाता है? तो ए सी दोनों हो जाएगा, ग्लूकोज और फ्रक्टोज हो जाएगा। याद रखिएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट Question देख लेते हैं, Question नंबर 68 कहता है निम्नलिखित में से किसका वैज्ञानिक नाम ओरिजा सटिवा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा धान का। धान का ओरिजा सटीवा है, आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला Question है Question नंबर 69, निम्नलिखित में से कौन ग्रेमिनेसी कुल का पौधा नहीं है? तो क्या होगा इसका उत्तर? इसका उत्तर हो जाएगा नारियल। नारियल आपका इसमें नहीं है। इमाइलेज एंजाइम का स्राव किसके द्वारा होता है? तो ये किसके द्वारा होता है? तो अग्न्याशय के द्वारा होता है। 70 का आंसर आपका ए हो जाएगा। वृक्क के बाहरी तथा भीतरी भाग को क्रमशः क्या कहते हैं बताइए। तो देखा जाए तो इसको कोर्टेक्स एवं मेडुला कहा जाता है। आंसर आपका 71 का उत्तर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट Question है, किस विटामिन का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है?
तो क्या होगा इसका उत्तर? इसका उत्तर हो जाएगा विटामिन ई, सभी को पता होगा। 72 का आंसर सी हो जाएगा। मलेरिया परजीवी की निम्न में से कौन सी अवस्था संक्रामक है? तो आपका स्पोरोजोइटिस हो जाएगा, आंसर आपका ए हो जाएगा। अगला Question है कि चर्चि, चर्चित पुस्तक platform scale for a post man pandemic world के लेखक कौन है? तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, संगीत पाल चौधरी हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य में जलाभिषेक जलाभिषेकम अभियान की शुभारंभ की गई है? तो राज्य का नाम याद रखिएगा, आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा, एमपी ए उत्तर हो जाएगा। विजय हजारे ट्रॉफी 2021 के विजेता कौन है? और कमेंट करके आप बताइएगा कि उप विजेता कौन सी है, तो आप सभी लोग देखते हैं कौन कौन कमेंट करता है। विजेता तो आपका मुंबई है, उप विजेता देखते हैं कौन बताता है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत का स्थान क्या है? चलिए बताइए भारत का स्थान क्या है, हैप्पीनेस यानी खुशहाली। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा एक सौ उनतालीसवां, बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट Question है, Question नंबर आपका एट्टी सेवेंटी एट है कि विश्व गौरैया दिवस 2021 का थीम क्या था? और गौरैया दिवस मनाया का जब कब जाता है, ये आपका कमेंट करके बता सकते हैं। ऐसे क्या है कि आपको रिपीटेशन करने से याद होगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा आई लव स्पैरो, आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला है कि हाल ही में तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी है? कौन बनी है? तो हो जाएगा सामिया सुलहू सुलहू हसन हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? कौन सा राज्य करेगा? तो ये करेगा आपका कर्नाटक राज्य, आंसर आपका डी हो जाएगा। इथेनॉल नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? कौन सा राज्य पहला बना है? तो आपका बिहार राज्य हो जाएगा, बी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को फिल्म आर्काइव पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है अमिताभ बच्चन को, आंसर आपका ए हो जाएगा। किस देश ने ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल सहित रक्षा सामग्री की आपूर्ति के लिए भारत के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है?
तो इसका उत्तर हो जाएगा फिलीपींस हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में की गई घोषणा के अनुसार भारत का पहला भूतापीय विद्युत परियोजना किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा लद्दाख। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। भारत का पहला स्वदेशी नाइन एम एम मशीन पिस्टल को किसने विकसित किया है? ये बहुत तगड़ा पिस्टल है, नाइन एम एम का इसमें गोली लगता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा ए सी, यानी DRDO और भारतीय सेना हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि किस देश ने जनवरी 2021 में ओपन स्काई संधि से अपना संबंध तोड़ने की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। किस राज्य ने जनवरी 2021 में अपना पहला राजकीय पक्षी महोत्सव कल, कलरव का आयोजन किया है? तो करेक्ट आंसर देखा जाए तो आपका बिहार हो जाएगा, ए उत्तर हो जाएगा। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नए नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है आपका सुबोध कुमार जायसवाल। आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि हाल ही में सत्यपाल की मृत्यु हो गई, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो इनका संबंध देखा जाए तो फैशन डिजाइनर से था। आंसर आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट Question है कि one nation one ration card योजना लागू करने वाला भारत का पहला राज्य संयुक्त रूप से कौन है? तो करेक्ट आंसर आपका आंध्र प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश हो जाएगा। 90, ओ माफ कीजिएगा, 90 का डी नहीं, राजस्थान और कर्नाटक हो जाएगा। आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। 91 कहता है डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? चलिए बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा अल सल्वाडोर हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 के तहत किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का खिताब दिया गया है? तो ये मणिकर्णिका हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी करेगा? तो क्या है? तो भारत हो जाएगा। आगे देख लेते हैं। अगला Question है कि केंद्र सरकार किस संस्थान के सहयोग से गेमिंग और अन्य संबंधित क्षेत्रों में उत्कृष्टता केंद्र बनाएगी?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी आईआईटी बॉम्बे हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एससी एसटी छात्रों के लिए 101 करोड़ रुपए की छात्रवृत्ति स्वीकृत की है? तो यहाँ पे इसका उत्तर हो जाएगा उड़ीसा। अब यहाँ से आपका मैथ्स का Question स्टार्ट होता है तो आंसर हम बता देंगे, आप नोट कर लीजिएगा, इसका उत्तर बी हो जाएगा। और बात करें यहाँ पे संतानवे का, तो संतानवे का देखा जाए तो आंसर आपका 700 यानी डी हो जाएगा। अंठानवे देख लेते हैं, अंठानवे का उत्तर आपका सी हो जाएगा, 18 आदमी। और बात करें हम निन्यानवे के बारे में तो इसका उत्तर आपका 5 किलोग्राम यानी सी उत्तर हो जाएगा। और बात करें हम 100 यानी 100 Question, तो इसका उत्तर आपका बी हो जाएगा। तो साथियों आप सभी लोग का यहाँ पे मैंने 100 Question समाप्त कर दिया है। अब आप बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना कोई भी कमेंट करके सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। पीडीएफ आपको जल्द ही मिलेगा, परेशान न होइए। जो भी आपको Question में डाउट होता है आप कमेंट कीजिए, आपको पूरा बता दिया जाएगा पूरा बेहतर तरीके से। तो चलिए एक नए वीडियो में जल्द ही मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।